ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर और चावल के आटे की कचौड़ियाँ, जो कि बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी बनती हैं, जिसको ना बेलने का झंझट है, ना डो लगाने का झंझट है। तो देखिए कि कैसे हम बना रहे हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। और ये देखिए गाइस, हमने अपनी रख ली है पैन, जो कि इसमें हम डालेंगे एक स्पून घी और इसको मेल्ट कर लेंगे। जब इस ये हो जाएगा तो ये देखिए इसमें हमने डाला हाफ टेबल स्पून जीरा। इसको हम भून लेंगे। आप इसकी जगह पर धनिया भी डाल सकते हैं खड़ी। और ये देखिएगा इसको चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि भुन जाएगा तो ज़्यादा अच्छा स्मेल आएगा। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले, जिनको हम बिना पानी के कुक करेंगे। तो ये लिया हमने हल्दी यानी टर्मरिक, जो कि हमने हाफ टेबल स्पून ली हुई है। और अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, जो कि हमने हाफ टेबल स्पून से कुछ ज़्यादा ली है। ये देखिए हाफ टेबल स्पून पहले डाली थी और थोड़ी सी और डाल दी, क्योंकि ये कचौड़ियाँ थोड़ी चटपटी अच्छी लगती हैं। और ये देखिए धनिया पाउडर एक टेबल स्पून। अब इसको हम चलाते हुए, ये देखिए हींग स्वाद के अनुसार, या हींग तीन से चार पिंच। अब इसको हम चलाते हुए ड्राई रोस्ट करेंगे, क्योंकि हमें स्टफिंग को बिल्कुल ड्राई बनाना है, ज़्यादा हमें पानी का ऐड नहीं करना है इसमें। तो ये देख सकते हैं मसाले हमारे भुन चुके हैं। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे बेसन, जो कि दो टेबल स्पून लेंगे। इसको हम मसाले में भून लेंगे, क्योंकि अगर हमारी स्टफिंग में थोड़ा सा भी मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो ये बेसन है मॉइस्चर भी सो सोख करे सोख लेगा और हमारे जो मटर की स्टफिंग होगी उसमें हम ये बाइंडिंग भी देगा। अगर आप चाहते हैं कि हम बेसन नहीं यूज़ करें तो आप इसकी जगह पर बॉयल आलू भी एक से दो ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने डाल दिया है मटर। अब इसको हम चलाते हुए कोट करेंगे। मसाले कोट हो चुके हैं तो इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, या फिर आप मटर के अनुसार ही डालें, क्योंकि अभी इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, या फिर आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने चाट मसाला डाला है, जिसकी वजह से चाट मसाला में भी नमक होता है, उसकी वजह से हम थोड़ा सा नमक समझ के डाल डालेंगे। और ये देखिए हमने दो स्पून के करीब पानी ऐड किया हुआ है और इसको अब हम चलाते हुए कुक करेंगे, क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ड्राई बनानी है इसकी स्टफिंग, जिससे कि हमें भरने में आसानी हो, स्टफ करने में आसानी हो। तो इसे हम ढक करके पका लेंगे। ये देखिए तो इस तरह से हम ढककर पकाएंगे। और ये देखिए बीच बीच में हम ऐसे चलाते भी रहेंगे जिससे कि मटर हमारी जले भी नहीं, मटर और मसाले जले नहीं। तो ये देख सकते हैं हमने जो नमक ऐड किया था इसकी वजह से हमारे मटर ने थोड़ा बहुत मॉइस्चर छोड़ा है नमक की वजह से, तो ये इसी मॉइस्चर में पक जाएंगी हमारी मटर। तो ये देखिए हमारी मटर पक चुकी है। तो इस तरह से एक दाना लेकर के आप देख सकते हैं फोड़ करके कि हमारी मटर पक गई है या नहीं। तो ये देखिए अच्छे से मैश हो रहा है, तो यानी पक चुकी है। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे हरी धनिया। और अब हरी धनिया मैट ऐड करने के बाद में पोटैटो मैशर लेंगे, उससे हम मैश करेंगे, मटर को तोड़ लेंगे, जिससे कि जो हम कचौड़ियाँ भरें ना, तो कचौड़ियाँ स्टफ़ करने में मटर फोड़े नहीं कचौड़ियों को, क्योंकि मटर के दाने थोड़े मोटे मोटे होते हैं ना, तो कचौड़ियाँ हमारी फूट सकती हैं मटर के दानों से। तो ये देखिए अब हम बना लेंगे इसकी बॉल्स, क्योंकि भरने में आसानी रहेगी। तो बॉल्स बना करके रखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि बेसन की वजह से हमारे जो स्टफिंग में है वो बाइंडिंग भी अच्छे से आ गई है, तो इसकी बॉल्स बनने लगी हैं। तो आप चाहें तो आलू भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पर। तो ये देखिए हमने फिर से वही कढ़ाई ले ली है अपनी, और इसमें हम डालेंगे डेढ़ स्पून के करीब घी, क्योंकि कढ़ाई इसलिए वही ले ली है क्योंकि इसमें काफ़ी फ्लेवर था हमारा मटर का स्टफिंग का, इस वजह से वही कढ़ाई ले ली है। ये डाल दिया हमने इसमें घी, और अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन जो कि हाफ टेबल स्पून है। तो इसको डालकर भून लेंगे और इसमें अब ऐड करेंगे हम एक कटोरी पानी, क्योंकि हमने लिया हुआ है चावल का एक कटोरी आटा। तो अब इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार या चावल के अनुसार। तो ये देखिए हमारा पानी पानी में बॉयल आ चुका है। तो अब इसमें हम चावल का आटा मिलाएंगे। देखिए मिलाना इस तरह से है कि इसमें गांठें भी ना पड़े अच्छे से, और इसको अच्छे से मिला लेना है। और ये देखिए अभी आपको डो थोड़ा सा लूज़ लग रहा होगा, मगर ये जैसे जैसे ठंडा होगा हमारा वैसे ये हार्ड होता जाएगा। और ये देखिए एक मिनट तक हमें इसे पकाना है ऐसे ही गरम पा फ्लेम को बिल्कुल लो कर करके। और ये देखिए हम ऐसे हाथ से आटे को मैश करेंगे जिससे कि ये डो बन जाए। तो देखिए अभी आटा चिपक रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे। आप घी की जगह पर ऑयल, रिफाइंड ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। घी लगाने से थोड़ा सा क्रिस्प क्रिस्पी ज़्यादा बनता है, इस वजह से घी हमने लगाया है। तो इसका घी लगा करके ऐसे हम बना लेंगे डो। तो ये देखिए डो बन चुका है। अगर बाई चांस आपका डो थोड़ा सा गीला हो जाता है तो आप इसमें सूजी या फिर थोड़ा सा आटा ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हम इसमें चिली फ्लेक्स डालना भूल गए थे, तो आप इससे हम ऐसे ऐड करेंगे। आप चाहें तो पानी में चिली फ्लेक्स ऐड कर दें, या फिर आप जिस समय पर आटा इसमें मिलाते हैं उस समय पर भी ऐड कर सकते हैं चिली फ्लेक्स। तो ये देखिए थोड़ा सा घी हाथ पर लगाते हुए इसकी हम छोटी छोटी बॉल्स तोड़ लेंगे, गोलियां बनाएंगे।
ये देखिए एक बड़े साइज़ का जैसे नींबू होता है उसी तरह से हमने डो ले लिया है। अब इसकी बनाएंगे गोलियां। तो ये देखिए इस तरह से फैलाएंगे हथेली की मदद से और इसमें हम रख देंगे एक स्टफिंग की बॉल और इसको ऐसे करके पैक कर देंगे। देखिएगा इसमें थोड़ा सा आटा हमको ज़्यादा लग रहा था तो वो हमने तोड़ कर निकाल दिया है। और इसको स्मूथ हाथ से गोल करते हुए कचौड़ी बना लेंगे। देखिए बेलिए बेलेंगे भी नहीं और अच्छे से कचौड़ी बन जाएगी। हथेली की सहायता से इसको हम बड़ा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और हमारी कचौड़ी बनकर तैयार है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से बनकर तैयार है। तो इसी तरह से सारी बना के रख लेंगे, फिर हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये दूसरी बॉल देख सकते हैं आप, दूसरा भी हमने आटा ऐसे डो ले लिया है और ये आटा हमारा पानी में पका हुआ है तो इसका कच्चा रहने का भी कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी नाश्ता लगता है खाने में, क्रिस्पी तो इतना कि पूछिए नहीं। तो ये देखिए इस तरह से दूसरी बॉल को हमने पैक कर लिया है और इसमें क्रैक्स एक भी नहीं रहने चाहिए। अगर क्रैक्स रहे तो आपकी कचौड़ियाँ फट सकती हैं, तो इस वजह से स्मूथ डो बनाना है। तो ये देखिए हमने अपनी रिफाइंड ऑयल रख दिया था गर्म होने दूसरी तरफ। तो ये छोटा सा डो डाल कर देख लिया है, हमारी कढ़ाई अच्छी हो चुकी है। तो अब हम इसमें कचौड़ियाँ डालेंगे। तो ये देख सकते हैं हमने इस तरह से अपनी कचौड़ियाँ डाली हुई हैं और इनको हम फ्राई कर लेंगे धीरे धीरे। ये देखिए एक तरफ फ्राई हो चुकी हैं, तब हम पलट देंगे, क्योंकि अगर हल्का सा क्रिस्पी ना हो और आप ऐसे ही टच कर दें तो चावल के आटे की कचौड़ियाँ होने की वजह से ये टूट सकती हैं बहुत जल्दी। तो इसलिए आराम से एक तरफ कुक हो जाएं तब पलट दें। तो ये देखिए हमने दूसरी कचौड़ी भी इसमें डाल दी अच्छे से। तो इसी तरह से धीमी फ्लेम पर इसको हमें सेकना है। तो ये देखिए सब तरफ से कितना अच्छे से गोल्डन ब्राउन हुई है। तो इसी तरह से हमें सारी की सारी कचौड़ियाँ फ्राई कर लेनी है। तो ये देख सकते हैं गाइस, ये भी हमारी हो रही हैं। ये देखिए ये हो चुकी हैं, इनको भी हम अलग निकाल कर टिश्यू पेपर पर या ऐसे ही प्लेट पर रख लेंगे। तो देखिए इधर निकाल दी हैं और उधर हमने दूसरी कचौड़ियाँ डाल दी हैं। बस कुछ नहीं करना है, उसी तरह से फ्राई करना है जैसे कि हम आटे से आलू की कचौड़ियाँ फ्राई करते हैं। बस इनको टच नहीं जल्दी से करना है, हल्का सा सिक जाए उसके बाद टर्न कर देना है। ये देखिए इसी तरह से हमें सारी कचौड़ियाँ सेक लेनी है। तो ये देखिए सारी कचौड़ियाँ हमारी सिक कर तैयार हैं और कितनी यम्मी, कितनी टेस्टी लग रही हैं। तो इनका हम क्रस्ट सुना रहे हैं, ये देखिए गाइस।
तो बताने की ज़रूरत भी नहीं है कि कि चावल के आटे की कचौड़ियाँ तो वैसे भी क्रिस्पी होती हैं, बहुत टेस्टी होती हैं। तो ये देखिए गाइस, इसकी स्टफिंग हम आपको दिखा रहे हैं कि चारों तरफ़ से कितने अच्छे से स्टफिंग है इसकी और इतनी टेस्टी और इतनी यम्मी बनती हैं कि आप खाते ही रह जाएँगे, रोज़ इस चाय नाश्ते में यही मांगेंगे। तो हमारी ये रेसिपी अगर पसंद आई हो तो please like, subscribe and share.